तो इस वीडियो में हम दोस्तों potentiometer का थर्ड एप्लीकेशन देखेंगे। ओके, पहले दो एप्लीकेशंस ऑलरेडी हम देख चुके हैं। अब तीसरा एप्लीकेशन क्या है, to find internal resistance of a cell. मतलब सेल का internal resistance आप potentiometer का यूज़ करके निकाल सकते हो। ओके, मतलब देखिए दोस्तों आपके पास एक सेल है, मान लेते हैं ये सेल है जिसका ई एम एफ ई है। ओके, इसका internal resistance आर है। तो ये सेल का ई एम एफ कैसे मेजर करते हैं वो तो हम देख चुके हैं लास्ट वीडियो में, लेकिन इसका internal resistance आर कैसे निकालते हैं potentiometer का यूज़ करके, उसको दोस्तों हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो potentiometer का जो सेटअप है वो वैसे ही रहेगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक मेन बैटरी है जिसका पोटेंशियल डिफरेंस वी है, वी वोल्ट की बैटरी है, ये माइनस टर्मिनल है, ये प्लस टर्मिनल है। और यहाँ पे दोस्तों एक की है, इसको मेन की बोलते हैं हम, के वन बोलेंगे इसको, ठीक है। ये जो सर्किट हम यूज़ करेंगे internal resistance को कैलकुलेट करने के लिए, वहाँ पे दो कीज़ आपको दिखाई देंगे, जिसमें से पहली की यहाँ पे दोस्तों जिसको कि हमने के वन बोला है। अब जब दोस्तों की ऑन करोगे, की ऑन करोगे मतलब प्लग करोगे यहाँ पे, तो क्या होगा, करंट फ्लो होगा यहाँ पे। ओके, और ये जो वायर है इस वायर की लेंथ एल है, एज्यूम करते हैं हम, इसका रेजिस्टेंस आर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पोटेंशियल जीरो है तो इस पॉइंट पर पोटेंशियल जीरो होगा, ये पॉइंट पर पोटेंशियल वी है तो यहाँ पे पोटेंशियल वी होगा। तो एल लेंथ के लिए कितना पोटेंशियल है दोस्तों, यहाँ पे एल लेंथ के लिए वी पोटेंशियल चेंज हो रहा है इस वायर के लिए, ठीक है। तो ये वी डिवाइडेड बाय एल क्या होता है, ये के के बराबर होता है, और के मतलब पोटेंशियल ग्रेडियंट होता है, ये ऑलरेडी हम देख चुके हैं। अब दोस्तों जैसे कि ई एम एफ मेजर करने के लिए हमने सर्किट को ड्रॉ किया था वैसे ही ड्रॉ करना है। देखिए यहाँ पे क्या करना है, आपको एक सेल लगाना है जिसका आपको internal resistance कैलकुलेट करना है। तो ये उसका ई एम एफ है, मान लेते हैं ये सेल है, और मान लेते हैं ये उसका internal resistance है। ओके, इसके आगे आपको क्या करना है, यहाँ पे गैल्वेनोमीटर को कनेक्ट करना है, और ये गैल्वेनोमीटर के आगे क्या होगी, यहाँ पे जॉकी होगी। तो ये कनेक्शन दोस्तों सिमिलर है जैसा कि हमने ई एम एफ को मेजर करने के लिए जो सर्किट यूज़ किया था वैसे ही सर्किट है। सिर्फ यहाँ पे आपको क्या चेंज करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको ये जो पॉइंट है और ये जो पॉइंट है, ये दो पॉइंट के बीच यहाँ पे आपको एक नॉन रेजिस्टेंस कनेक्ट करना है, ठीक है, जिसकी वैल्यू आपको नोन होगी। आप यहाँ पे रेजिस्टेंस बॉक्स भी लगा सकते हो, जैसे कि आप किसी भी आर पे उसको सेट कर सकते हो, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एक नॉन रेजिस्टेंस लगाया हुआ है, नॉन resistor बोल सकते हो आप, ठीक है। और यहाँ पे कनेक्ट करनी है एक और की, आपको यहाँ पे एक और की कनेक्ट करनी है, इसको हम के टू बोलेंगे। ओके, अब इनिशियली क्या करेंगे दोस्तों, इनिशियली हम की के वन को ऑन करेंगे। के वन को हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए ऑन करेंगे, ऑन करेंगे मतलब क्लोज करेंगे बोल सकते हो आप। यहाँ पे के वन को हम क्लोज करेंगे, लेकिन के टू को हम ओपन ही रखेंगे, ओपन मतलब ऑफ कंडीशन में रखेंगे, ठीक है। ओके, अब आपको क्या करना है दोस्तों, अब आपको ये जॉकी जो है ये वायर को टच करनी है, इस पर से मूव करना है, लेकिन जब इसको टच करोगे तब क्या होगा देखिए दोस्तों, तब यहाँ से करंट फ्लो होगा। ओके, और यहाँ से भी देखिए एक सर्किट क्लोज हो रहा है तो यहाँ से भी कुछ करंट फ्लो होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों ये जो की है के टू, ये ऑफ कंडीशन में है, तो यहाँ पे ये ओपन है ना, तो यहाँ आर ये जो resistor है इसमें से करंट कुछ फ्लो नहीं होगा। तो करंट कहाँ से फ्लो होगा दोस्तों, करंट ये लूप में करंट होगा और ये लूप में करंट होगा, ठीक है। और जैसे ही ये लूप में करंट जाता है तो ये गैल्वेनोमीटर का जो पॉइंटर है वो डिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, अब आपको दोस्तों ये जो जॉकी है इसको आपको क्या करना है, इसको आपको इस वायर के अलॉन्ग मूव करना है। तो मान लेते हैं जब आपने इस जॉकी को मूव करना शुरू किया तो यहाँ पे ऐसा पॉइंट मिल रहा है आपको, इस पॉइंट पे ऐसा पॉइंट मिल रहा है जहाँ पे ये गैल्वेनोमीटर नल डिफ्लेक्शन दिखा रहा है आपको, यहाँ पे कोई डिफ्लेक्शन नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो इमीडिएटली आपको क्या करना है दोस्तों, इमीडिएटली आपको ये जो लेंथ है एक्स वन मेजर करनी है, ठीक है।
अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कोई करंट नहीं है, तो सिर्फ ये ब्लू लाइन में करंट है और इधर ये सर ये लूप में करंट है, ठीक है। तो ये जो कंडीशन है दोस्तों ये सेम कंडीशन है जैसे कि हमने ई एम एफ मेजर किया था, ठीक है। तो ये दो पॉइंट का जो पोटेंशियल होगा, ये दो पॉइंट का पोटेंशियल वो कितना होगा, ई एम एफ जितना होगा, ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। So E will be equal to what, आपको क्या मिलेगा, ई की वैल्यू क्या मिलेगी दोस्तों, ये दो पॉइंट का जो पोटेंशियल होगा वही ई एम एफ होगा इस सेल का। So E will be equal to what, K into X one होगा ना, K into X one, okay. जब हमने इसका पहला एप्लीकेशन देखा था दोस्तों, वहाँ पे हमने देखा था कि ई की वैल्यू के इंटू एक्स वन आती है, ठीक है। तो इसको हम इक्वेशन नंबर वन बोलेंगे। अब आपको क्या करना है दोस्तों सेकंड केस में, अब आपको के वन भी क्लोज करना है और के टू भी क्लोज करना है, ठीक है। नाउ ये के वन को भी क्लोज किया, मतलब क्लोज थी वो पहले, अब के टू को हमने क्या किया दोस्तों, क्लोज किया, ठीक है। और इमीडिएटली क्या करना है दोस्तों, आपको जो ये जॉकी है इसको मूव करना है, ओके, ताकि यहाँ पे नल डिफ्लेक्शन आपको दिखाई दे। तो मान लेते हैं दोस्तों आपने क्या किया, आपने जॉकी को मूव करना शुरू किया और इस पॉइंट पर आपको यहाँ पे नल डिफ्लेक्शन दिखाई दिया, ठीक है। मान लेते हैं हम, देखिए इस पॉइंट पर आपको क्या हुआ, यहाँ पे नल डिफ्लेक्शन दिखाई दिया दूसरी बार, ओके। और इस लेंथ को हम बोलेंगे, यहाँ पे देखिए ये जो लेंथ है रेड कलर से दिखाता हूँ मैं, ये जो लेंथ है इसको हम बोलेंगे एक्स टू, ठीक है। अब देखिए जॉकी यहाँ पे कनेक्ट है और गैल्वेनोमीटर नल डिफ्लेक्शन दिखा रहा है, मतलब यहाँ पे कोई करंट नहीं है, ओके, यहाँ से भी कोई करंट नहीं होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो की ऑन कंडीशन में है ना, इसके वजह से देखिए यहाँ पे एक सेल कनेक्ट किया गया है, तो ये सेल और ये वायर यहाँ पे क्लोज सर्किट बन रहा है ना, तो ये सर्किट में दोस्तों करंट होगा, लेकिन यहाँ पे कोई करंट नहीं होगा, यहाँ पे कोई करंट नहीं होगा, लेकिन इस सर्किट के अंदर करंट होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं दोस्तों ये जो सर्किट है, ये सर्किट जो है इसके अंदर से इस सेल के वजह से आई करंट फ्लो हो रहा है। एज्यूम करते हैं हम कि आई करंट फ्लो हो रहा है इसके वजह से। यहाँ पे देखिए ये जो सर्किट है यहाँ पे आई करंट फ्लो हो रहा है, करंट यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे भी नहीं होगा, क्योंकि गैल्वेनोमीटर नल डिफ्लेक्शन दिखा रहा है, यहाँ से कोई करंट नहीं आ रहा है, ठीक है। ये पॉइंट को दोस्तों हम लोग ए बोलेंगे, देखिए ये पॉइंट को ए बोलेंगे यहाँ पे, ओके, और ये पॉइंट को हम लोग बी बोलेंगे। तो ये ए और बी पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा दोस्तों, वी ए बी कितना होगा, ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा। देखिए आपको ये जो लेंथ है इसको के से मल्टीप्लाई करना होगा ना, सो के इंटू एक्स टू हो जाएगा, ये के इंटू एक्स टू हो जाएगा। पिछले अगर दो वीडियोस आपने अच्छे से देखे हैं तो यहाँ, यहाँ पे आपको तकलीफ नहीं होगी, ठीक है। तो इसको हम दोस्तों इक्वेशन नंबर टू बोलेंगे। दोस्तों हम सिंपली क्या करेंगे, इक्वेशन वन को, देखिए इक्वेशन वन को इक्वेशन टू से डिवाइड करते हैं, ठीक है। इक्वेशन वन को हम इक्वेशन टू से डिवाइड करते हैं तो आपको क्या मिलेगा, देखिए दोस्तों यहाँ पे E divided by V A B is equal to K X one divided by क्या होगा दोस्तों यहाँ पे के एक्स टू, के से के कैंसिल हो जाएगा और E divided by V A B के लिए आपको एक इक्वेशन मिलेगा यहाँ पर। अब दोस्तों ये देखिए छोटा सा जो सर्किट है, ये जो सर्किट है इसको हम नाम देंगे, हम एज्यूम करते देखिए small A B C D A, ठीक है। तो जो ये जो लूप है, loop A B C D A, इस लूप में एक सेल है जिसका ई एम एफ ई है, उसका internal resistance आर है, यहाँ पे एक्सटर्नल resistor आर लगाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों जो के वी एल है मतलब किरचॉफ्स का सेकेंड लॉ है, उसको यूज़ करके आप यहाँ पे ई और आर के बीच रिलेशन निकाल सकते हो, ठीक है। कैसे निकालोगे देखिए, हम ए से स्टार्ट करेंगे और हम ए पे आएंगे। तो ए से बी की तरफ आप करंट की डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हो, तो जब आप करंट की डायरेक्शन में आगे बढ़ोगे और आपको निगेटिव टर्मिनल मिल रहा है तो ये ई को हम ऐड करते हैं। सबसे पहले तो देखते हैं कि किरचॉफ्स का सेकंड लॉ क्या है दोस्तों, change in potential for a loop is equal to zero. तो चेंज इन पोटेंशियल हम अब निकालेंगे। तो ए से बी जाते वक्त देखिए दोस्तों यहाँ पे ई आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस, मतलब ई एम एफ है, ये कितना है, ई है, तो इसको हम ऐड करेंगे क्योंकि निगेटिव टर्मिनल आपको मिल रहा है, तो प्लस ई हो जाएगा ये, ओके। अब उसके बाद देखिए resistor मिल रहा है आपको स्मॉल आर, और करंट की डायरेक्शन में आप आगे बढ़ रहे हो तो पोटेंशियल ड्रॉप जो होगा उसको आप माइनस कंसिडर करोगे, ठीक है। तो माइनस क्या होगा यहाँ पे, माइनस आई इंटू आर होगा पोटेंशियल ड्रॉप। उसके बाद देखिए बी से सी पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा, सी से डी आप करंट की डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हो, रेजिस्टेंस आर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, पोटेंशियल ड्रॉप आपको माइनस कंसिडर करना होगा, so minus I into R इतना पोटेंशियल ड्रॉप होगा, इज इक्वल टू क्या होगा यहाँ पे जीरो, ओके। तो यहाँ से दोस्तों ई की वैल्यू आपको मिल जाएगी, ई की वैल्यू कितनी मिल रही है, ये दोनों उधर जाएंगे तो प्लस हो जाएंगे, सो आई कॉमन निकलेगा उधर जाके, तो आई इंटू क्या होगा दोस्तों, small R plus capital R, ये ई की वैल्यू मिलेगी। यहाँ से आपको ई की वैल्यू यहाँ पे पुट करनी है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये वी ए बी क्या है, मतलब ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस है। तो जब आप चौकी को यहाँ पे कनेक्ट करोगे ना, ठीक है, तो ये दो पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस और ये दो पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, सेम होगा ना, और ये दो पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस भी सेम होगा। देखिए यहाँ पे ये पॉइंट और ये पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस वही होगा दोस्तों, ये पॉइंट और ये पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस वही होगा दोस्तों, ये और ये पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस। तो आप यहाँ से क्या लिख सकते हो, देखिए potential difference between A and B, potential difference between A and B is equal to potential difference between small a and b, potential difference between small a and b is equal to potential difference between C and D, small c and d, sorry, small c and d, correct. तो अब दोस्तों देखिए C और D के बीच में I करंट फ्लो हो रहा है, रेजिस्टेंस R है, तो इन दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, वी सी और D के बीच का कितना होगा, I इंटू आर होगा। So it will become what, I into R. तो यहाँ से आप क्या बोल सकते हो, वी ए बी भी क्या होगा, आई आर के बराबर होगा। तो ये जो वैल्यू है वी ए बी के आई आर, वो आपको क्या करनी है, वो आपको यहाँ पे पुट करनी है। सिंपली यहाँ से ई की वैल्यू और यहाँ से वी ए बी की वैल्यू यहाँ पे पुट करनी है, आपको आंसर मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों ई की वैल्यू कितनी है, I into small R plus capital R, और वी ए बी की कितनी है दोस्तों, यहाँ पे देखिए आई इंटू आर है, ठीक है, इज इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे X one divided by X two हो जाएगा, यहाँ से आई आई कैंसिल हो जाएगा। अब इसको स्प्लिट करते हैं, देखिए दोस्तों R plus R divided by R क्या होगा, यहाँ पे R divided by capital R plus capital R divided by capital R, capital R divided by capital R क्या होगा, यहाँ पे वन हो जाएगा, is equal to X one divided by X two, ठीक है। तो यहाँ से आपको दोस्तों internal resistance फाइंड आउट करना था ना, आपको देखिए ये internal resistance फाइंड आउट करना था इस cell का, तो internal resistance आपको लेफ्ट साइड पे रखना होगा यहाँ पे, और बाकी के सारे टर्म्स उधर लेके जाने होंगे, ठीक है।
तो देखिए दोस्तों यहाँ पे R divided by R will be equal to what, X one divided by X two, ये उधर जाने के बाद माइनस हो जाएगा। ओके, तो यहाँ से दोस्तों स्मॉल आर की वैल्यू आपको मिलेगी, therefore small R will be equal to R उधर जाने के बाद क्या होगा, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन होगा उनके बीच, X one divided by X two minus one हो जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला यूज़ करके दोस्तों आप क्या करोगे, internal resistance आराम से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये फॉर्मूले के अंदर आर क्या होता है दोस्तों, ये आर मतलब जो, जो आपने यहाँ पे resistor लगाया हो ना रेजिस्टेंस बॉक्स में, वो आर है, ठीक है, उसकी वैल्यू आपको यहाँ पे लेनी है। एक्स वन मतलब क्या, जब की टू ऑफ थी तब जो लेंथ आपको यहाँ पे बैलेंसिंग लेंथ मिली थी वो एक्स वन थी, और की ऑन करने के बाद जो बैलेंसिंग लेंथ मिली थी वो एक्स टू थी, ठीक है, माइनस वन। ये फॉर्मूला आपको यूज़ करना है। यहाँ पे आर क्या है देखिए फिर से एक बार दोस्तों, आर मतलब ये रेजिस्टेंस, एक्स वन मतलब ये की जब ऑफ थी तो बैलेंसिंग लेंथ जो मिल रही थी उसको एक्स वन बोलेंगे, और ये की ऑन करने के बाद जो बैलेंसिंग लेंथ मिलेगी उसको एक्स टू बोलेंगे, और यहाँ से एग्जाम्पल सॉल्व होगा, ठीक है। तो अब सॉल्व करते हैं दोस्तों इस कंसेप्ट के ऊपर एक एग्जाम्पल। देखिए एग्जाम्पल नंबर 9.7, सबसे पहले मैं एग्जाम्पल नंबर 9.7 सॉल्व करना है। In an experiment to determine the internal resistance of a cell, ये cell का internal resistance कैलकुलेट करने, करना है हमें, ओके, जिसका ई एम एफ कितना है, ई एम एफ है दोस्तों यहाँ पे 1.5 वोल्ट, ठीक है। तो ई की वैल्यू आपको प्रोवाइड की गई है 1.5 वोल्ट। आगे पढ़िए दोस्तों, the balance point in the open cell condition is 76.3 centimetre. Open cell condition मतलब क्या, यहाँ पे की टू यहाँ पे open है, तब जो यहाँ पे आपको बैलेंसिंग लेंथ मिल रही है वो कितनी है दोस्तों, 76.3 cm है। मतलब देखिए ये बैलेंसिंग लेंथ होती है, जब यहाँ पे की को कनेक्ट नहीं किया गया की ऑफ कंडीशन में, तब बैलेंसिंग लेंथ जो मिलते हैं आप यहाँ पे उसको एक्स वन बोलते हो ना, ठीक है। तो एक्स वन की वैल्यू आपको कितनी मिल रही है दोस्तों, यहाँ पे 76.3 cm मिल रही है, ओके। आगे बढ़िए, when a resistor of 9.5 ohm is used in the external circuit of the cell, the balance point shift to 64.8 centimeter of the potentiometer wire. मतलब ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ पे कितना है देखिए 9.5 ओहम, मतलब आर की वैल्यू कितनी है 9.5 ओहम। ये जब लगाया जाता है, इसको शंट किया जाता है, शंट मतलब क्या, की को ऑन किया जाता है, ठीक है, तब जो बैलेंसिंग लेंथ है, तब बैलेंसिंग लेंथ चेंज होगी ना, तो वो बैलेंसिंग लेंथ कितनी होगी एक्स टू, वो एक्स टू कितनी हो रही है यहाँ पे देखिए, एक्स टू की वैल्यू है 64.8 centimetre. Okay, determine the internal resistance of cell. तो बहुत ही सिंपल एग्जांपल है दोस्तों, ये ई की वैल्यू जो है ये आपको प्रोवाइड नहीं की गई होती तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता यहाँ पे, ठीक है। तो दोस्तों सिंपली आपको क्या फाइंड आउट करना है, internal resistance R find out करना है। तो आर का फॉर्मूला ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। फॉर्मूला क्या है दोस्तों, R into X one divided by X two minus one. तो यहाँ पे सभी वैल्यूज़ को प्रोवाइड किया गया है। देखिए आर की वैल्यू 9.5 है, एक्स वन की वैल्यू 76.3 cm में, एक्स टू की वैल्यू 64.8 cm है, ठीक है। तो इसको अगर आप मीटर में कन्वर्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो, अगर नहीं करना चाहते तो यहाँ पे सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो फिर भी हम यहाँ पे सेंटीमीटर का मीटर में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सेंटीमीटर का मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आप 100 से क्या करते हो, डिवाइड करते हो।
तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, ये 0.763 मीटर हो जाएगा और यहाँ पे ये दो डेसिमल पॉइंट पीछे आएगा ना, तो ये 0.648 मीटर हो जाएगा। आप ten raise to minus two से भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बेटर वे हम ten raise to minus two से ही मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए इसका सेंटीमीटर का मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या होगा, 76.3 into ten raise to minus two metre हो जाएगा। और ये क्या होगा दोस्तों, 64.8 into ten raise to minus two हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और आर की वैल्यू 9.5 ओहम प्रोवाइड की गई है दोस्तों। अब सिंपली आपको ये तीन वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट करना है, जहाँ पे देखिए आर कितना है 9.5 और एक्स वन कितना है 76.3 into ten raise to minus two और एक्स टू कितना है 64.8 into ten raise to minus two. ये देखिए ये कैंसिल हो रहा है, इसलिए मैंने आपको बोला था कि ये मीटर में अगर आप नहीं कन्वर्ट करते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम्म, ओके, माइनस वन हो जाएगा ये, ठीक है। दोस्तों कैलकुलेशंस को कैसे करना है ऑलरेडी मैंने आपको बताया है, ठीक है। आप लॉग टेबल का यूज़ करके इसको सॉल्व कर सकते हो। तो फाइनल आंसर मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं फाइनल आंसर आपको बताता हूँ, क्रॉस चेक करिए आप करेक्ट है कि नहीं है। तो फाइनल आंसर आपके टेक्स्ट बुक में 1.686 ओहम दिया हुआ है, तो इसको क्रॉस चेक करिए, ठीक है। This is the final answer. तो अब सॉल्व करते हैं दोस्तों एक और एग्जाम्पल। देखिए एग्जाम्पल नंबर 16 जो आपका टेक्स्ट बुक है, पेज नंबर 229 के ऊपर का एग्जाम्पल नंबर 16। सबसे पहले रीड करिए दोस्तों। The E M F of a cell is balanced by a length of 120 centimetre of potentiometer wire. आगे बढ़िए। When the cell is shunted by a resistance of 10 ohm, the balancing length is reduced by 20 centimeter. Find the internal resistance of the cell. तो यहाँ पे जो cell है उसका internal resistance आपको कैलकुलेट करना है। तो internal resistance कैलकुलेट करने का फॉर्मूला हमें पता है। क्या फॉर्मूला है दोस्तों? Small r is equal to capital R into bracket X one divided by X two minus one. और एक्स वन क्या होता है दोस्तों? एक्स वन मतलब balancing लेंथ होती है जब आपने यहाँ पे की को कनेक्ट नहीं किया है। यहाँ पे तो की कनेक्ट होती है, लेकिन जब आपने यहाँ पे की को प्लग नहीं किया है तब की जो balancing लेंथ है उसको हम एक्स वन बोलते हैं, ओके। और दोस्तों जब आप यहाँ पे देखिए ये resistance को कनेक्ट करते हो, मतलब ये resistance को शंट करते हो, मतलब की को ऑन करते हो, तब की जो balancing लेंथ होती है उसको हम एक्स टू बोलते हैं। और आर मतलब ये resistance होता है। तो सिंपली अगर आपको आर, एक्स वन और एक्स टू पता है दोस्तों, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आर की वैल्यू, स्मॉल आर की वैल्यू निकाल सकते हो ये फॉर्मूले का यूज़ करके। अब फिर से एक बार पढ़िए दोस्तों ताकि आपको समझ में आए कि आर, एक्स वन, एक्स टू की वैल्यूज़ क्या हैं। The E M F of a cell is balance by a length of 120 centimetre of potentiometer wire. मतलब देखिए यहाँ पे दोस्तों 120 centimetre of potential wire, मतलब ये गैल्वेनोमीटर यहाँ पे अगर कनेक्ट करते हो आप, देखिए यहाँ पे 120 सेंटीमीटर पे कनेक्ट करते हो, ठीक है, तो ये बैलेंस हो जाता है ये cell. तो इसको हम एक्स वन बोलेंगे। एक्स वन की वैल्यू कितनी है तो दोस्तों देखिए यहाँ पे 120 सेंटीमीटर। अब आगे पढ़िए दोस्तों, when the cell is shunted by resistance of 10 ohm, मतलब अगर ये cell shunted मतलब ये की को ऑन किया है और ये resistance कितना है 10 ओहम, ये cell 10 ohm resistance के साथ अगर शंटेड किया गया है तो balancing लेंथ पर उसका क्या इफेक्ट हो रहा है, देखिए the balancing length reduced by 20 centimetre, मतलब पहले 120 सेंटीमीटर थी, इस की को ऑन किया आपने और resistance को शंट किया, तो इसके वजह से जो लेंथ है वो डिक्रीज हो रही है। कितनी हो रही है दोस्तों, 100 सेंटीमीटर हो रही है, 20 सेंटीमीटर से डिक्रीज हो रही है ना। सो 20 सेंटीमीटर से डिक्रीज हो रही है मतलब 120 माइनस 20 मतलब कितना होगा दोस्तों यहाँ पे 100। और यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी है दोस्तों, आर की वैल्यू है 10, so R will be equal to what 10।
सिंपली ये वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट करना है तो आर स्मॉल आर की वैल्यू मिल जाएगी दोस्तों। सिंपल एग्जांपल है, देखिए सिर्फ ये वैल्यूज़ को पुट करिए और फाइनल आंसर निकालिए। तो सिंपली अगर आप ये वैल्यूज़ को पुट करते हो दोस्तों स्मॉल आर की वैल्यू आपको यहाँ पे मिली जाएगी two ohm. This is the final answer. Okay, तो यहाँ पे दोस्तों ऑलमोस्ट जो potentiometer का कंसेप्ट है वो खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम गैल्वेनोमीटर के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।